जय हिंद फ्रेंड, मैं मोहम्मद जमाल। आज हम बात करने वाले हैं जनता दरबार। जी हाँ, जनता दरबार सरकार आपकी द्वार में कौन कौन सा फॉर्मेट आपको भरना चाहिए जिसका काम तुरंत होता है फ्रेंड। जी हाँ, यदि आप jharkhand के निवासी हैं तो बिल्कुल इस वीडियो को आप अंतिम तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो से आपको ज़रूर कुछ ना कुछ बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि सरकार अभी दे रहा है, अभी जनता ले रही है। अभी का मौसम है फ्रेंड, अभी यदि आप सरकार से नहीं ले पाएँ तब कभी भी नहीं ले पाएंगे, क्योंकि अभी का माहौल ये है कि सर पे चुनाव है। अभी यदि कोई चीज़ में आप फॉर्म भरते तो आपका काम बहुत जल्दी होगा फ्रेंड। तो पहले हम इस चीज़ को बता देते हैं कि jharkhand में जनता दरबार स्टार्ट हो चुका है। यदि आप चाहें तो उसमें फॉर्मेट भर सकते हैं। आपका कोई काम रुका हुआ है तो आप जनता दरबार में जाके उसका काम क्लियर करा सकते हैं फ्रेंड। यानी पेंशन के रिलेटेड हो गया हो, राशन कार्ड के रिलेटेड हो गया, कोई भी चीज़ की ज़रूरत हो, जो भी आपका काम फंसा हुआ है फ्रेंड, आपको हम स्पष्ट बता देते हैं। यदि आपका कोई काम फंसा हुआ है फ्रेंड तो बिल्कुल आप जनता दरबार जाइए और वहाँ से आपका आप, आप अपना काम क्लियर करवा लीजिए, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा मौका है आपके लिए, क्योंकि सरकार खुद आपके द्वार चल के आ रही है। प्रत्येक पंचायत में डेट भी फिक्स हो गया है, किस पंचायत में किस डेट को होना है। मेरे पास इसका पीडीएफ भी है, यदि आपको नहीं पता तो आप मेरे टेलीग्राम से जुड़ जाइए, वहाँ से आपको सारा चीज़ मिल जाएगा कि आपको आपके सेंट मतलब आपके पंचायत में कब आपका जनता दरबार लगने वाला है। यदि हो चुका है और कोई आदमी फॉर्म नहीं भर पाए हैं तो भी इस वीडियो को ज़रूर वो देखें, क्योंकि फ्रेंड देखिए, बात ऐसे नहीं है, बात ये भी है यदि आप जनता दरबार में फॉर्म जमा नहीं कर पाए हैं तो जनता दरबार जैसे ही ख़त्म हो जाता उसका 10 या 15 दिन के लिए भी खुला रहता, ब्लॉक में भी उस चीज़ को जमा कर सकते हैं। उसके लिए कोई इशू नहीं है, कोई दिक्कत हो, कोई समस्या नहीं है फ्रेंड। तो चलिए हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आप जनता दरबार में कौन सा फॉर्मेट जमा करेंगे जो कि आपके लिए बेहतर होगा और जिसमें आपका काम हो जाए। एक नंबर में हम बात करेंगे फ्रेंड, यदि आप इससे पहले अबुआ आवास का फॉर्म नहीं भर पाए हैं तो बिल्कुल आपके लिए बहुत अच्छा मौका है, आप जनता दरबार में जरूर अबुआ आवास का फॉर्म जमा कर दें, क्योंकि अबुआ आवास में अभी बहुत बड़ी अपडेट आई हुई है। क्योंकि jharkhand सरकार का कहना है कि हर jharkhand वासी को पक्का मकान देना है। यदि आपका भी घर मिट्टी का है तो बिल्कुल आप सबसे पहले अबुआ आवास में चांस मारें और अबुआ आवास में फॉर्म जमा करें। जरूरी नहीं कि आपका घर अभी हो जाए, यदि आप अभी फॉर्मेट जमा करते हैं तो 2 साल 1 साल के अंदर में आपको घर मिल जाएगा फ्रेंड। तो बिल्कुल ये मौका को अपने हाथ से बिल्कुल आप जाने ना दें, क्योंकि ये बहुत बड़ा मौका है जनता दरबार सरकार आपके द्वार, जिसको हम लोग शॉर्टकट में बोलते हैं सरकार आपके द्वार। उसके बाद हम बात कर लेते हैं फ्रेंड 2 नंबर पे गौशाला, यानी जिसको बोलते हैं पशुपालन विभाग। आप यदि जनता दरबार जाते हैं फ्रेंड तो वहाँ आपको एक बोर्ड मिलेगा, बोर्ड में लिखा हुआ रहेगा पशु विभाग। उस जगह पे जाना है और वहाँ पे आपको एक फॉर्मेट देना है जिसका नाम होगा आपका गाय सेट। जी हाँ, यदि आप गाय सेट में फॉर्म भरते हैं फ्रेंड तो एक गाय सेट का जो पैसा देता है सरकार वो एक लाख तीस हज़ार रुपया देता है फ्रेंड। तो इसमें भी काफ़ी अच्छा आपका बेनिफिट मिल जाएगा। यदि आप चाहें तो गाय सेट का भी फॉर्म भर लीजिए, उसके बाद अबुआ आवास हो गया, क्योंकि ये सब चीज़ है फ्रेंड, अबुआ आवास आपका तुरंत नहीं होने वाला है, लेकिन गाय सेट जो है ये आपका जल्दी हो जाएगा। तो इसलिए ये मौका को आप हाथ से बिल्कुल जाने ना दें। यदि आपने सोचे हैं कि जनता दरबार आपको नहीं जाना है तो बिल्कुल आप इस चीज़ को सोच के जाइए कि आपको वहाँ एक फॉर्म भरना है, जो कि गाय सेट हो या बकरी सेट हो, दोनों में फ्रेंड देखिए अच्छा खासा सरकार पैसा दे रही है। यदि आप दोनों में से किसी एक चीज़ में फॉर्म भरते हैं तो ज़रूर आपका कोई ना कोई बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। उसके बाद आ गया फ्रेंड, यदि किसी बच्चा का नाम चढ़ाना है राशन कार्ड में तो बिल्कुल आप जनता दरबार चल जाइए, वहाँ से आपके बच्चे का नाम राशन कार्ड में ऐड हो जाएगा। ये भी एक आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है। उसके बाद फ्रेंड यदि किसी व्यक्ति को नया राशन कार्ड बनाना है तो अब बिल्कुल आप जनता दरबार चल जाइए, जनता दरबार में आपका बिल्कुल खुला है, ये सारा काम जनता दरबार में हो जाता है फ्रेंड, आराम से हो जाएगा। तो बिल्कुल अभी आपके द्वार सरकार खुद आया है, ज़रूर आप इसका मौका का फ़ायदा ज़रूर लें। यदि आप कोई ऐसा व्यक्ति हैं जो कि वहाँ जाके फॉर्मेट जमा नहीं कर पाए हैं तो वो बिल्कुल एक काम ऐसा कीजिए, जैसे जनता दरबार ख़त्म होता तब ब्लॉक में जाके जमा कर दीजिए बीडीओ साहब के पास, या ब्लॉक का कोई भी कर्मी होगा उनको उनके हाथ में दे दीजिएगा, तो अभी आपका जनता दरबार का ही मतलब वैल्यू दिया जाएगा उसका भी। उसके बाद हम बात कर लेते हैं फ्रेंड, सरकार बहुत सारा ऐसा कार्ड बना के देता है जो कि बहुत ज़्यादा बेनिफिट उसमें मिलने वाला है, और मिलता भी है, बहुत आदमी को बेनिफिट मिला भी है और बहुत आदमी को मिल भी रहा है। यदि उस प्रकार का कोई कार्ड आपको बनाना है तो आप जनता दरबार बिल्कुल शॉर्टकट, अभी आप सरकार आपके द्वार चल रहा है, किसी भी ऑनलाइन वाले को एक भी रुपया नहीं देना, आप जो भी करना है जनता दरबार में जाके करना है फ्रेंड, क्योंकि अभी आपके लिए बहुत बड़ा मौका है, सरकार आपके द्वार आपके द्वार में खुद आया हुआ है। यदि आप इस मौके पे कुछ बेनिफिट नहीं ले पाते हैं तो आप क्या लीजिएगा। तो बिल्कुल आप इस मौका को हाथ से जाने ना दे फ्रेंड, क्योंकि देखिए जनता दरबार में आदमी बहुत बोलता है कि काम नहीं हो रहा, काम नहीं हो रहा, लेकिन ये गलत चीज़ है फ्रेंड। यदि आप बढ़िया से देखने जाएंगे तो बहुत सारा काम जनता दरबार से हुआ है। सरकार जो ये स्कीम चला रही है फ्रेंड, ये बहुत ही अच्छी स्कीम है। यदि आप जनता दरबार के थ्रू कोई भी काम कराते हैं तो वो आपका काम जल्दी होगा, चाहे राशन कार्ड के रिलेटेड हो गया हो या आधार कार्ड के रिलेटेड हो गया हो, या उसके बाद अबुआ आवास के रिलेटेड हो गया हो, या आपका गाय सेट के रिलेटेड हो गया हो, या बकरी सेट के रिलेटेड हो गया हो, या ब्लॉक का कोई भी ऐसा काम है जैसे कि आपका जाति हो गया हो, आय हो गया हो, निवासी हो गया हो, आपका देखिए फ्रेंड जाति निवासी जो भी है वो आपका जनता दरबार में एक दिन में बन के रेडी हो जाएगा। ये आपका प्लस पॉइंट है। यदि आपने जाति निवासी नहीं बनाई है तो बिल्कुल आप जनता दरबार में जाति निवासी जरूर बना लें। यदि जनता दरबार में आप जाति निवासी बना लेते फ्रेंड तो एक दिन में सेम डेट, जिस दिन ऑनलाइन किए उसी दिन आपका अप्रूव करके देगा फ्रेंड। तो बिल्कुल आप इस मौका को हाथ से जाने ना दें। यदि कोई व्यक्ति ऐसे हैं जो जनता दरबार नहीं जाने खोजते हैं तो बिल्कुल उसके लिए इस वीडियो को जरूर भेज दें। हम वादा करते हैं, हम आपको चैलेंज दे के बोलते हैं, क्योंकि हम भी एक सर्वर कैफे वाले हैं, हमको भी पता है कि क्या हो रहा है नहीं हो रहा। चैलेंज के साथ बोलते हैं, यदि आपके पास जाति निवासी नहीं है तो आप जनता दरबार में जमा कीजिए और उसी दिन सेम टू सेम आपको एक ही दिन में जाति निवासी बन के आपके हाथ में दे देगा फ्रेंड।
तो ये आपके लिए बहुत बड़ा मौका है। तो बिल्कुल एक भी मौका हाथ से जाने ना दे। जनता दरबार अभी स्टार्ट है और आप बिल्कुल इसमें फॉर्म भरिए, इसमें आपका बहुत बड़ा काम होने वाला है, बहुत सारा काम हो रहा है यार। ये जो भी चीज़ है फ्रेंड, स्पेशल जनते के लिए ही है। तो आपको यदि और जनता दरबार में यदि आपको इस तरह का लग रहा है कि कहाँ से कौन फॉर्मेट जमा करेंगे वो अगर आपको नहीं पता, तो वहाँ एक अलग से चैम्बर बनाया गया है जो कि आपको स्पेशली बताएंगे कि हाँ आपको कौन सा फॉर्मेट लेना है, आपको कौन सा फॉर्मेट भरना है, फॉर्मेट भी किस प्रकार से भरेंगे, सारा चीज़ वो आपको बता देगा फ्रेंड। तो बिल्कुल यदि आपके सर्कल में या आपके पंचायत में अभी तक जनता दरबार नहीं हुआ है तो आप बिल्कुल सारा फॉर्म और फॉर्मेट रेडी करके ही जमा कीजिए ताकि सब आदमी को इसका बेनिफिट मिले। ज़्यादा कुछ नहीं फ्रेंड, ऐसे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है यहाँ वहाँ आदमी को जाने आने के लिए। तो कुछ नहीं करना है, जनता दरबार जाना है, फॉर्म जमा कर देना, आपको रिटर्न आ जाना है, उसका बेनिफिट आपको ज़रूर मिलेगा। बहुत कोई बोलता है यार क्या करेंगे, बहुत बार दिए जमा किए, ये किए वो किए, नहीं मिल रहा है ये वो, तो वैसे नहीं है फ्रेंड। यदि आप जनता दरबार में कागज़ देते हैं तो इसका लाभ आपको गारंटी मिलता मिलता है मिलता है, ये हमको पता है। और हम खुद ब्लॉक लेवल में काम करते हैं, कर रहे हैं और कर चुके हैं और कर भी रहे हैं, कर चुके नहीं कर रहे हैं, इसलिए हमको पता है। यदि आपको कोई भी काम करवाना है तो अभी जनता दरबार हो रहा है, सरकार आपके द्वार। यदि किसी का पेंशन नहीं मिला तो पेंशन के रिलेटेड में भी आप बात कर सकते हैं। मैया सम्मान योजना यदि कोई ऑनलाइन नहीं कर पाए तो आप वहाँ से ऑनलाइन कर सकते हैं। सारा चीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट है, एक रुपया भी किसी को पैसा पेमेंट नहीं करना होगा इसके रिलेटेड में। और हम बात कर लेते हैं फ्रेंड, यदि आप इसी तरह का इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो बिल्कुल इस मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हर एक चीज़ से हम आपको रूबरू कराने वाले हैं। तो बिल्कुल यदि वीडियो को देखने में अच्छा लगे तो इसको शेयर, सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिए, क्योंकि एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है फ्रेंड। यदि आप लाइक कर दीजिएगा तो इसमें मेरा जो बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिल जाएगा। Thank you, जय हिंद।